हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग के मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा चेल्सी वर्सेस क्रिस्टल पैलेस के बीच। मैच का वेन्यू होगा चेल्सी एंड किक ऑफ होगा शाम को 7:30 PM पे। तो चेल्सी प्रीमियर लीग का one of the top club में माना जाता है, बट इस सीजन चेल्सी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है। खासतौर पे जब से उनके मैनेजर चेंज हुए, न्यू मैनेजर पॉटर आए, पॉटर के अंडर में तो चेल्सी का परफॉर्मेंस अभी तक बहुत ज़्यादा ख़राब रहा है। लेकिन I think मैं अभी भी पॉटर पे ट्रस्ट करता हूँ और मुझे लग रहा है एक टर्न अराउंड होगा और शायद ये वो मैच हो सकता है जहाँ से हमें चेल्सी का टर्न अराउंड देखने को मिल सकता है, क्योंकि अभी उन्होंने ट्रांसफर विंडो में भी कुछ प्लेयर साइन किए, कुछ और प्लेयर साइन करेंगे, तो धीरे धीरे पॉटर की टीम वेल जेल्ड होके अच्छा मेरे अकॉर्डिंग तो खेल सकती है। वहीं बात की जाए क्रिस्टल पैलेस की, पैलेस भी आप देखिए ना चेल्सी की तरह स्ट्रगल कर रहे हैं, थोड़ा इनका फॉर्म ऊपर नीचे चल रहा है। खासतौर पे वर्ल्ड कप के बाद के जितने भी मैचेस हैं, जो ये 4-5 मैचेस खेले हैं, उसमें क्रिस्टल पैलेस ने बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस नहीं किया। वैसे देखा जाए चेल्सी स्ट्रगल कर रही है लेकिन पैलेस भी स्ट्रगल कर रही है। इस वजह से मैं इस मैच में स्लाइट फेवरेट या फेवरेट उनके घर में चेल्सी को ही करूंगा। I think यहाँ से एक टर्न अराउंड देखने को मिल सकता है। बट अगर फिर से मैच ड्रॉ होता है या पैलेस चेल्सी को हरा देती है इस टाइम में, क्योंकि चेल्सी अच्छा नहीं खेल रही है, तो मुझे सरप्राइज नहीं होगा। लेकिन अभी स्मॉल लीग में मैं फेवरेट या स्लाइट फेवरेट करके चेल्सी को ही अपनी टीम बनाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स होगी वो आपको मिलेगी हमारे टेलीग्राम चैनल में। तो जो मेरे टेलीग्राम चैनल का लिंक है आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन या टॉप पिन कमेंट में, ज्वाइन कर लीजिए। अब मैं आपको पॉइंट्स टेबल दिखाता हूँ। तो चेल्सी फिलहाल 10th position में है, 18 में अपने 7 मैच जीते हैं, 4 ड्रॉ 7 लॉसेज हैं, 21 गोल स्कोर किए, 21 कंसीड किए और 25 इनके पॉइंट है। जनरली चेल्सी एक टॉप 4 की टीम में काउंट होती है। इस सीजन आप देखिए एक मिड टेबल में, जो कि इनके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग बिल्कुल अच्छी स्टैंडिंग नहीं है। वहीं पैलेस भी मिड टेबल की टीम है और ये भी 12th position में है, 17 में 6 मैच जीते हैं, 4 ड्रॉ 7 लॉसेज हैं, 17 गोल स्कोर किए, 25 कंसीड किए और 22 इनके पॉइंट है। अब मैं आपको दोनों का लास्ट मैच दिखाता हूँ प्रीमियर लीग में। तो पैलेस अपने लास्ट मैच में एक बहुत बड़ी लॉस सफर करके आई है, 4-0 से और टॉटनम से हारे, जबकि चेल्सी भी अपना लास्ट मैच 2-1 से फुलम से हार गए, जो इनको जीतना चाहिए था। जो एक गोल है वो कुलीबेली ने स्कोर किया था। अब ये दोनों क्लब्स के बीच इस सीजन एक मैच ऑलरेडी हो चुका है, जो कि चेल्सी ने अवे जाके 2-1 से क्रिस्टल पैलेस को हराया था। अक्टूबर में मैच हुआ था। चेल्सी की तरफ से गैलेगर ओबामियांग का एक एक गोल था, थियागो सिल्वा पुलिसिच का एक एक असिस्ट था, जबकि पैलेस की साइड से एडवर्ड का गोल था और आयु का असिस्ट था। बाकी मैंने बता दिया, ऑल्दो चेल्सी स्ट्रगल कर रही है लेकिन इस मैच में मैं फेवर इनको ही करूंगा। तो अभी हम स्मॉल लीग में चेल्सी फेवर की टीम बनाने वाले हैं। तो अब मैं आ जाता हूँ डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले चेल्सी की बात करते हैं, फेवरेट है। अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं 7 प्लेयर चेल्सी के पिक करूंगा स्मॉल लीग में। तो चेल्सी के लिए Chilwell, James, Mendy, Broja, Fofana, Loftus Cheek, Sterling, Pulisic, Kante, इतने सारे मेन टीम प्लेयर्स बाहर हैं। इसके अलावा फिलिक्स जिन्होंने अपने डेब्यू में रेड कार्ड खा दिया था, ये भी सस्पेंडेड है और ये भी एक रीजन रहा है चेल्सी के खराब परफॉर्मेंस का। इनके कई सारे मेन प्लेयर्स इंजरी की वजह से रूल आउट हैं। तो चेल्सी की प्रोबेबल 11 देखते हैं। केपा एरिकाबलागा इनके गोलकीपर होंगे। अब मोस्ट प्रोबेबली फिर से 3 इन the back में खेल सकते हैं। चालोबा, थियागो सिल्वा और कुलीबेली इनके 3 सेंटर बैक। इसके अलावा एचपीएल इक्वेटर और कुकुरिया 2 विंग बैक्स हैं और ये 5 प्लेयर आपको फैंटेसी प्लेटफॉर्म में डिफेंस सेक्शन में मिल जाएंगे। अब अगर चेल्सी यहाँ पे बैक 4 में शिफ्ट करती है तो मोस्ट प्रोबेबली चालोबा बैठ सकते हैं, कुलीबेली बैठ सकते हैं। इन दोनों में किसी एक के प्लेस में मिडफील्ड में अगर जकारिया फिट होते वो आ जाएंगे, नहीं तो चुकवुमेका या गैलेगर में कोई अंदर आ सकता है। बट फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ बैक 5 ही खेलेगी। अभी वैसे तो मुझे लग रहा है दोनों जगह से गोल स्कोर हो सकता है, बट स्टिल किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा। मैं चेल्सी को उनके घर में करूंगा, तो अभी मैं मैक्सिमम डिफेंडर चेल्सी के पिक कर रहा हूं। मैं इन 5 में मिनिमम 3 तो आपको रिकमेंड करूंगा। फिलहाल मैं 4 ले आ रहा हूं, लेकिन आप 4 नहीं भी ले आ रहे, मिनिमम 3 मेरे अकॉर्डिंग आप चेल्सी डिफेंडर श्योरली पिक करिए स्मॉल लीग में। तो अभी मेरी टॉप 3 चॉइस है Thiago Silva, Cucurella and Koulibaly. Although Koulibaly और कुकुरिया जो है दोनों ऑन फील्ड आप देखेंगे अच्छी फॉर्म में नहीं है, लेकिन ये फैंटेसी वाइज अच्छे पॉइंट देते हैं। कुलीबेली हेडर में भी अच्छे हैं, लास्ट मैच में एक गोल मारा है, जबकि कुकुरिया डिफेंसिव ऑफेंसिव वाइज अच्छे हैं। और जो थियागो सिल्वा है, I think ये तो इनके डिफेंस के लीडर हैं, डिफेंसिवली भी सॉलिड है, पासेस भी करते हैं, डायगोनल लॉन्ग बॉल्स भी देते हैं, हेडर में भी सॉलिड है। इस वजह से मैं इन तीनों को तो श्योरली पिक करूंगा। अब जो मेरा फोर्थ डिफेंडर है फिलहाल के लिए एचपीएल इक्वेटा है, क्योंकि थोड़ा एडवांस खेलेंगे, अगर विंग बैक पोजीशन में खेलेंगे तो वहां से मे भी अटैकिंग रिटर्न दे दे और डिफेंसिव ओके ओके है। लेकिन अगर आपको लगता है चालोबा बेटर करेंगे, इनके वाले प्लेस में आप चालोबा को भी पिक करके चल सकते हैं। बट फिलहाल मैं कुलीबेली, थियागो सिल्वा, कुकुरिया और एचपीएल इक्वेटा इन 4 डिफेंडर के साथ जा रहा हूँ। मिडफील्ड में जॉर्जिनियो और कोवाचिच खेलेंगे। कोवाचिच ऐसे प्लेयर है जो बिना गोल असिस्ट आपको 20-25 सेव पॉइंट दे सकते हैं, एक ऑप्शन हो सकते हैं। लेकिन फिलहाल मैं जॉर्जिनियो के साथ गया हूँ विद ऑब्वियस रीजन, ये चेल्सी के मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है और आप जानते हैं पेनल्टी कभी भी मैच में जाती है, तो एक पेनल्टी में स्कोर कर दिया, हमने पिक नहीं किया तो लॉस भी हो सकता है। इस वजह से एक सेफ पिक रहेंगे और ये भी बिना गोल असिस्ट डिसेंट पॉइंट देते हैं। फिलहाल मैंने जॉर्जिनियो पिक किया है, लेकिन आपके लिए कोवाचिच भी एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। अभी मैंने माउंट को भी पिक किया है, ऑल्दो माउंट बहुत ज़्यादा अच्छे टच में तो नहीं है, लेकिन ये कई बार गोल मारने के क्लोज आए हैं लास्ट 2-3 मैचेस में। I think ये ड्यू है, तो यहाँ पे माउंट अच्छा कर सकते हैं, गोल असिस्ट करने में केपेबल है और कॉर्नर किक वगैरह भी लेते हैं, तो मैंने इनको पिक किया है। अभी मैंने फॉरवर्ड में हावर्ट्स को भी पिक किया है, ऑल्दो थोड़ा criticism मिल रहा है कि क्यों इनको इतने मौके मिल रहे हैं, लेकिन अगर हम फैंटेसी पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें ना, हावर्ट्स वर्ल्ड कप के बाद से हर मैच में अच्छा ही कर रहे हैं। एक तो ये बहुत थोड़ा बहुत डीप ड्रॉप भी कर रहे हैं, जिससे 1-2 टैकल 1-2 इंटरसेप्शन मार दे रहे हैं, 10, 15, 20 पॉइंट तो उसी के दे दे रहे हैं। साथ ही अगर ये बिना गोल असिस्ट के भी 1-2 ऑन टारगेट 1-2 चांस क्रिएट के पॉइंट दे दे, फिर भी ये 25-30 से पॉइंट दे दे रहे हैं और साथ में गोल वगैरह आ गया वो बोनस है। इस वजह से फैंटेसी वाइज तो मैं हावर्ट्स को ट्रस्ट कर रहा हूँ, पिक कर रहा हूँ। और अगर हम चेल्सी को बैक कर रहे हैं, हम इनको कैप्टन भी इस मैच में कर सकते हैं।
जीएच मुझे इनको पिक करने का मन तो था क्योंकि ये अच्छा कर रहे हैं, वर्ल्ड कप इनका बहुत अच्छा गया था मोरक्को के लिए, यहाँ पे भी अच्छा कर रहे हैं। लेकिन अभी क्या है ना, मिडफील्ड में मेरे पास तीन अच्छे ऑप्शन है पहले से और मैं उन तीनों को ही पिक करना चाह रहा हूँ। इस वजह से मैं जीएच को अफोर्ड नहीं कर पाया because यहाँ पे मैं जॉर्जिनियो और माउंट को पिक करके चल रहा हूँ, तो इनके लिए स्पॉट नहीं बचा। लेकिन अगर आप पहले से दो ही मिडफील्डर ले आ रहे हैं तब श्योरली आप जीएच पे पॉइंट ले सकते हैं एचपीएल इक्वेटर वाले प्लेस में अभी के लिए। लेकिन मैंने जीएच को पिक नहीं किया। और दूसरी चीज़ क्या है ना, इनके मिनट्स भी बहुत ज़्यादा श्योर नहीं है, ये भी एक रीजन है, फिलहाल के लिए मैंने पिक नहीं किया। तो ये चेल्सी की प्रोबेबल 11 थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी जॉर्जिनियो लेंगे और ये मैंने चेल्सी के सीएन के स्टैट लिखे हैं प्रीमियर लीग के। अपोनेंट की बात करने से पहले एक बार फिर से रिमाइंड दिला रहा हूँ, इस मैच की फाइनल टीम फाइनल अपडेट्स के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे टेलीग्राम चैनल से। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन कमेंट में मिल जाएगा, वहां से आप ज्वाइन कर लीजिए मेरे टेलीग्राम चैनल से। अब हम बात करते हैं पैलेस की। तो विंसेंटे गुएटा इनके गोलकीपर है, I think ये ज़्यादा टेस्ट होंगे तो मैं अभी गोलकीपर इनको ही पिक कर रहा हूँ। चार इनके डिफेंडर है क्लाइन, एंडरसन, गेही और तारिक मिचल। फिलहाल वैसे मैं अभी के लिए इनका एक भी डिफेंडर पिक करके नहीं गया हूँ क्योंकि मुझे इनके मिडफील्ड और अटैकिंग सेक्शन में ज़्यादा क्वालिटी नजर आ रही है। लेकिन आपको किसी एक के साथ जाना है, एंडरसन या मिचल में आप किसी एक के साथ जा सकते हैं, दोनों डिफेंसिवली अच्छे हैं और एंडरसन तो हेडर में भी गोल लगा सकते हैं। बट फिलहाल मैंने इनका सारे डिफेंडर स्किप किए हैं। मिडफील्ड में मैं श्लब को स्किप कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं किया। अभी मैं मिडफील्ड से पिक कर रहा हूँ जहा, एजी और ओलिसे को। ये तीनों ही मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड हैं और तीनों ऐसे प्लेयर हैं जो गोल असिस्ट कर सकते हैं। ओलिसे तो इनके सारे कॉर्नर ले रहे थे रिसेंटली, तो और ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। इसके साथ ही जहा इनके पेनल्टी टेकर और one of the best player है लास्ट के सीएम से, इस सीएम भी टॉप स्कोरर है 6 गोल 2 असिस्ट के साथ, जबकि एजी ने भी 3 गोल और 3 असिस्ट किए हैं, तो एजी भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पिक है। तो अभी मैं इन तीनों को ही पिक कर रहा हूँ और चेल्सी का डिफेंस रिसेंटली अच्छा नहीं कर रहा है, तो I think in तीनों में क्या भरोसा किसी का गोल असिस्ट आ जाए, वो भी हमारे लिए बेनिफिशियल रहेगा। इस वजह से मैं अभी के लिए एजी हो गए, ओलिसे हो गए और जहा हो गए, इन तीनों को पिक करके चल रहा हूँ। लेकिन अगर आपको लगता है इनमें से कोई एक फ्लॉप जाएगा तो आप उसके प्लेस में चेक डेकोरे के साथ जा सकते हैं, ये भी बिना गोल असिस्ट 25-30 से पॉइंट देते हैं क्योंकि ये डिफेंसिव वाइज बहुत ज़्यादा इंप्रेसिव है। बाकी जॉर्डन अभी भी अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन फिलहाल मैंने पिक तो नहीं किया। अगर आपको इनको भी पिक करना है, आपको लग रहा है एक 2-2 3-3 8-3 टाइप की स्कोर लाइन है कि दोनों जगह से गोल आएगा, तो आप वहां से मैं भी एचपीएल इक्वेटा हटा के डिफेंडर चेल्सी के तीन ही करके फॉरवर्ड में जॉर्डन आयु के साथ जा सकते हैं। और जॉर्डन आयु भी डिफेंसिव कंट्रीब्यूशन करते हैं, सिर्फ ऐसे ही नहीं है जैसे खाली गोल असिस्ट करे, ये बिना गोल असिस्ट के भी डिसेंट सेव पॉइंट दे सकते हैं। तो ये क्रिस्टल पैलेस की प्रोबेबल 11 थी। लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। पेनाल्टी जहां लेंगे और ये मैंने पैलेस के सीएन के प्रीमियर लीग के स्टेट लिखे हैं। अभी जो मेरी प्रेडिक्शन है, मैं एक नैरो 2-1 चेल्सी विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ और दूसरी मेरी एक 1-1 ड्रॉ की है। हाँ, अगर पैलेस चेल्सी को हराती है मुझे ज़्यादा सरप्राइज नहीं होगा क्योंकि चेल्सी अभी काफ़ी स्ट्रगल कर रही है। फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने गुएटा लिया है। फिलहाल मैंने 4 डिफेंडर चेल्सी से लिए है, कुलीबेली है, कुकुरे है, थियागो सिल्वा और एचपीएल इक्वेटा है। लेकिन आप एचपीएल इक्वेटा के प्लेस में चाहे तो फॉरवर्ड में आयु के साथ जा सकते हैं। यहाँ मैंने माउंट और जॉर्जिनियो को लिया है और यहाँ मैंने जहा, ओलिसे और एजी लिया है। बाकी फॉरवर्ड में मैंने काय हावर्ट्स को पिक करके उनको कैप्टन किया है।
कैप्टन अभी मैं हावर्ट्स को ही दे रहा हूँ क्योंकि ये बिना गोल असिस्ट भी अच्छे खासे पॉइंट दे दे रहे हैं। वाइस कैप्टनसी में माउंट सेव ऑप्शन है, लेकिन आप अगर चेल्सी को बैक करें आप माउंट हावर्ट्स या हावर्ट्स माउंट ये कॉम्बिनेशन, या अगर आप हल्का सा डिफरेंशियल जाते हैं आपको लग रहा जीएच का गोल असिस्ट आ जाएगा, मे बी आप उनको भी दे सकते हैं। किसी को लग रहा है क्लोज मैच होगा वो हावर्ट्स जहा या माउंट जहा या हावर्ट्स एजी माउंट एजी, ये कॉम्बिनेशन भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकता है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो रफ टीम थी। मेरी अपडेटेड फाइनल टीम के लिए आपको ज्वाइन करना है हमारे टेलीग्राम चैनल से, तो टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।